इस मूवी की कहानी कोई नई नहीं है, ये जो समाज में होता आ रहा है उसकी एक झलक पेश करने की इसने कोशिश की है और ये आपके ऊपर है कि आप इस मूवी को कितना समझते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Chaman Bahaar मूवी के बारे में, जिसे डायरेक्ट और राइट एक ही इंसान ने किया है, अपूर्वा धर ने। और इसके अंदर कास्ट है Jitendra Kumar, रितिका रिधियानी, Bhuvan Arora और बाकी अन्य कलाकार। अब कहानी की बात करते हैं। देखो, मैं पहले ये कह चुका हूँ कि इसकी कहानी कोई नई नहीं है, वही पुरानी एक कहानी है जो हमारे समाज में, हमारी आंखों के सामने रियल लाइफ में होती आ रही है। एक लड़का है बिल्लू जो अपना नाम करना चाहता है और उसके पिता एक चपड़ासी है और वो अपने बाप की जॉब को कुछ भी नहीं समझता, इवन अपने बाप को भी कुछ नहीं समझता। उसे लगता है कि उसके बाप की कोई इज्जत नहीं है क्योंकि वो एक इतनी छोटी जॉब करता है। और उसका बहुत टाइम से सपना होता है कि उसकी एक शॉप हो, तो उसका दोस्त धोखे से उसे एक ऐसी शॉप दिला देता है जहाँ पर काम कम आता है, मतलब एक पान की दुकान खुलाता है जहाँ पर आसपास कुछ भी नहीं है, उसके सामने एक खाली घर है जो भी खंडर हुआ हुआ है और आसपास और कुछ नहीं है। फिर एक दिन उसके सामने वाले घर में उसको नया करके उसमें एक फैमिली आती है और उस फैमिली में एक लड़की होती है, एक खूबसूरत लड़की। इस लड़की का नाम है रिंकू। रिंकू बहुत ज़्यादा सिंपल लड़की है और इसका एक ही काम होता है कि अपने भाई को उसके स्कूल छोड़ के आना और फिर खुद स्कूल जाना और वापस घर पे आना, बस सिंपल सा यही रूटीन है उसका। बिल्लू जब उसे पहली बार देखता है तो उसे पसंद करने लग जाता है और साथ ही साथ वो अकेला ही नहीं, उसके स्कूल में पढ़ने वाले सारे के सारे लड़के, इवन उस शहर के जितने भी लड़के थे वो उस लड़की को पसंद करने लग जाते हैं और वहाँ के नगर निगम का चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी भी उस लड़की को पसंद करने लग जाते हैं और इवन स्कूल का टीचर जो होता है वो भी रिंकू को बहुत ज़्यादा पसंद करने लग जाता है। तो ये सब लोग रिंकू को बहुत पसंद करते हैं और रिंकू के पीछे पीछे उसके घर तक आ जाते हैं। अब बिल्लू की जो दुकान है वो उसके रिंकू के घर के सामने है, तो इस बहाने बिल्लू की दुकान भी बहुत अच्छी चलने लग जाती है। लेकिन बिल्लू को कहीं ना कहीं जलन भी होती है कि ये सारे लोग यहाँ पर आ गए हैं, यानी उसका कॉम्पिटिशन बढ़ गया कि कहीं रिंकू अब उसके हाथ से ना निकल जाए, इनमें से किसी को पसंद ना करने लग जाए। तो वो तिगड़म लगाने स्टार्ट कर जाता है। तिगड़म ऐसे लगाता है कि जैसे तैसे इन सब लोगों को यहाँ से हटाया जाए, रिंकू को अपने दिल की बात बताई जाए और उसके तिगड़म काम भी करने लग जाते हैं। बहुत सारे लोग, बहुत सारे क्या कुछ भी नहीं बचता उसकी शॉप के आसपास, सबके सब वहाँ से निकल जाते हैं। और फिर बिल्लू जो है वो एक लव लेटर लिख के उसके घर में फेंक देता है, मतलब जोश जोश में उसके घर में फेंक देता है और वो लव लेटर जो है वो उसके पिता के हाथ में लग जाता है। रिंकू के पिता अपने जान पहचान वाले जो पुलिस में होते हैं उसको बता देते हैं और एक पुलिस वाला आता है जो बिल्लू की दुकान के आसपास जितने भी लड़के खड़े हैं और इवन बिल्लू को भी वो मुर्गा बनाकर बहुत मार के जाता है। इससे बिल्लू बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाता है। उसे लगता है कि रिंकू ने उसका दिल तोड़ दिया, बिल्लू जो है उसे बहुत प्यार करता था और रिंकू उसे बिल्कुल समझ नहीं पाई। तो पुलिस वाले से मार खाने के बाद और अपने आप को ऐसा फील करवाना, अपने आप को धक्के से ये फील कराना कि रिंकू ने बिल्लू को धोखा दे दिया है। और फिर वो हर जगह पर रिंकू को बदनाम करने के लिए बस ये लिख देता है कि रिंकू जो है वो बेवफा है। इवन उसके सामने जो वो उसकी खुद की शॉप थी बिल्लू की, उसके ऊपर भी वो ये लिख देता है कि रिंकू जो है वो बेवफा है और फिर नोटों के ऊपर भी लिख देना कि रिंकू बेवफा है। और ये चीज़ जो है वो पुलिस तक पहुंचती है। पुलिस तक पहुंचने के बाद वो बिल्लू को पकड़ती है और उसको बहुत मारती है और उसकी शॉप भी तोड़ देती है। और जब बिल्लू के पिता को ये बात पता चलती है कि उसका बेटा जो है वो पुलिस में है, तब उसके सामने जब बिल्लू जो जाता है अपने पिता के सामने, जब बिल्लू की जमानत या फिर उसको छुड़वा देता है रिंकू के पिता ही कि भाई हाँ भी इसको छोड़ दो, ये बेकसूर है, इसने कुछ नहीं किया, ये ऐसी चीज़ बताकर भी बिल्लू को वो छुड़वा देता है। और जब बिल्लू अपने पिता का सामना करता है कि जब उसने स्टार्टिंग में ये बात बोली थी कि तुम्हें तो कोई नहीं जानता, तुम्हारी एक जॉब जो है पड़ा चपड़ासी की जॉब है, और वो कैसे अब अपने बाप की इज्जत जो है, जो बची कुची इज्जत जो थी उस इंसान की, उसके पिता की, वो मिट्टी में मिला चुका है, वो इवन नज़रें तक नहीं मिला सकता। तब उसका एहसास होता है कि उसने क्या कर दिया है। और रिंकू के पिता जब उसे अपने घर पे चाय पीने के लिए बुलाते हैं तब वो वहाँ पे देखता है कि बहुत सारे जो मेडल हैं वो उनकी दीवारों पे टंगे हुए हैं। रिंकू ने कुछ एक पेंटिंग जो है वो दीवारों पे लगा रखी है, एक परिवार की जो पेंटिंग है वो वहाँ पे लगी हुई है। तो ये सब चीज़ें देखने पर यार देखो उस वक्त उस इंसान के दिमाग में क्या चल रहा था मुझे नहीं पता। जैसे मैंने उस जो मूवी देखा तो मैंने ये फील किया कि यार एक इंसान जो है जो एक लड़की से कभी मिला नहीं, उसने उससे कभी बात भी नहीं की, वो कैसे ये इमेजिन कर सकता है कि हाँ वो लड़की उसे पसंद कर सकती है। और इसके पीछे वो अपनी अपनी नहीं मतलब उस लड़की की लाइफ बर्बाद करने में लग जाता है, उसको बदनाम करने में लग जाता है। और ऐसा ये मूवी में नहीं, ऐसा रियल लाइफ में भी होता है। कितने ऐसे नासमझ मजनू होते हैं, वो ये तक नहीं समझते कि वो एक लड़की की लाइफ को कितना टॉर्चर कर रहे हैं। उस लड़की के साथ ही साथ उसके परिवार की लाइफ को भी वो जहन्नुम बना देते हैं। और ये बातें आज की जनरेशन के समझ में बिल्कुल नहीं आती। एक तो उनमें मॉरल वैल्यू की कमी है और ऊपर से रहे कई कमी ये पूरी कर देते हैं ये यूट्यूबर। इन जैसे इन्फ्लुएंसर जो हैं वो आज के यूथ में ऐसा कचरा भर देते हैं, वो ये सिखाते हैं कि लड़की को कैसे पटाना चाहिए। अभी सीरियसली मजाक चल रहा है, इस लड़की को कैसे पटाना चाहिए। मतलब तुम्हें क्या लगता है कि हर लड़की सिर्फ और सिर्फ पटने के लिए बैठी है? क्यों लड़के ये बात नहीं समझते कि भाई वो लड़की तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं ले रही तो उसका पीछा छोड़ो यार। क्यों वो अपने आप को ऐसे सो कॉल्ड ड्यूड दिखाने की उसके सामने कोशिश कर रहे हो? क्यों धक्के से उसे फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहे हो? भाई उसे तुम्हें इंटरेस्ट नहीं है तो उसका पीछा छोड़ो यार। क्या पता यार वो अपना ध्यान जो है वो किसी खेल में लगाना चाहती है या फिर वो अपनी पढ़ाई में अपना ध्यान करना चाहती है। बस उसका जो है फोकस कहीं और है, किसी लड़के में नहीं है। ये बात सिंपल सी बात क्यों समझ नहीं आती लड़कों को? और मैं ये कहकर एहसास नहीं दिलाऊंगा कि भी जिसकी जिस भी लड़की को तुम FOLLOW करते हो, जिस भी लड़की को तुम स्टॉक करते हो फिजिकली या फिर नेट के ऊपर, कहीं पर भी करते हो, मैं ये नहीं कहूँगा कि सपोज करो कि तुम्हारी बहन या बेटी वहाँ पर हो, यार मैं नहीं चाहता कि किसी की बहन या बेटी को स्टॉक किया जाए, मैं ऐसा उदाहरण भी नहीं देना चाहता। मैं बस ये चाहता हूँ कि तुम उस लड़की की तकलीफ़ समझो यार, तुम उस लड़की को पढ़ने से रोकते हो, तुम उस लड़की को आगे बढ़ने से रोकते हो। वो किसी खेल में करना चाहती है, अपने आप को किसी एजुकेशन में आगे ले जाना चाहती है, लेकिन मैं ज़्यादातर कमी आज की डेट में उन मॉरल वैल्यू को जो उन अपने उनके माँ बाप जो हैं वो बहुत कम अपने बच्चों को सिखाते हैं कि भाई तुम एक लड़की का आदर सम्मान करो यार। मेरे ख्याल से कुछ ज़्यादा हो गया है, बट क्या करूं यार, ऐसी चीज़ें मैंने रियल लाइफ में देखी हैं। बहुत सारे उदाहरण मैंने ऐसे देखे हैं कि लड़की को पढ़ने से कितना रोका जाता है, लड़के उसके पीछे अपनी बाइक लेके चल रहे हैं, कोई उसके पीछे पीछे पैदल चल रहा है, उसको स्टॉक कर रहा है, वो लड़की परेशान है, रो रही है, फिर भी वो लड़का नहीं मान रहा। ऐसा मैंने रियल लाइफ में भी देखा है। तो बस मैं यही कहना चाहता हूँ यार, कोई लड़की अपने आप को आगे बढ़ाना चाहती है तो प्लीज़ यार उसको उसके रास्ते में मत आओ यार। उसके फैमिली पे क्या बीतती है, उसकी लाइफ क्या गुजरती है यार, ये चीज़ समझने की कोशिश करो। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।